देख लो चौपाल, देख लो चौपाल रे सब बड़ा बडेरा, सब बड़ा बडेरा आओ जी, सब लोग लुगाया आओ जी, टाबरिया ने संग ल्याओ जी।
देख लो चौपाल, देख लो चौपाल रे सब बड़ा बडेरा, रे सब बड़ा बडेरा आओ जी, सब लोग लुगाया आओ जी, टाबरिया ने संग ल्याओ जी।
चौपाल देखवाला सगला ग्रामीण भाई बहना ने राम राम सा। सोनारी धरती जटे चांदी रो आसमान, रंग रंगीलो रंग रसियो मारो प्यारो राजस्थान। और नर चंगा नारी चंगी, ओढ़ण चंगा बेस, बैठण ने करबा भला तो एड़ो मरुधर देश। भाई बहना आज अपना मरुधर देश को स्थापना दिवस है, इन वास्ते आप सगला दर्शक भाई बहना ने राजस्थान के स्थापना दिवस की मोकली मोकली बधाइयां और साथ ही मेरी ओर से राम राम। भाई बहना आप सगला जानोगे चौपाल रमाई आप रोजीना नवा नवा विषय ले रताया करा सावटी जानकारी हासिल करा। उन्हीं प्रकार आज भी अपनी चौपाल के मायने आप राजस्थान स्थापना दिवस के ऊपर राजस्थान की प्यारी संस्कृति है, रंग रंगीली संस्कृति है, राजस्थान की जी छठावा है, बाकी भी बातें करसे और साथ ही बात करसे कि राजस्थान को विकास आज़ादी के बाद में की प्रकार कत्ता पाउंडा बढ़ता हुआ यो है। तो आज को आपनो विषय भी है Vikas ki ओर बढ़ता हुआ कदम, और जिकी जानकारी लेकर अपने बीच पधारा है श्री प्रहलाद राय जी कुमावत साहब, जिका उद्योग एवं वाणिज्य विभाग के मायने सहायक प्रशासनिक अधिकारी है और कला और संस्कृति का विशेषज्ञ है। तो प्रहलाद राय जी आप चौपाल स्टूडियो में घणो घणो स्वागत है सर।
राम राम सा।
और भाई बहना साथ ही अपने बीच पधारा है पर्यावरण और भूगोल वेत्ता रघुवीर जी चौधरी साहब। रघुवीर जी चौधरी साहब आप भी चौपाल स्टूडियो में घणो घणो स्वागत है
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बहुत राम राम जी।
प्रहलाद राय जी आज अपन राजस्थान स्थापना दिवस मना रहे हैं, आपने खुशी भी है और पूरी दुनिया का मायने राजस्थान की जो छवि है वह है रंग रंगीलो राजस्थान।
बिल्कुल।
तो ये राजस्थान रंग रंगीलो क्यों कहे?
देखो राजस्थान रंग रंगीलो ये वास्ते कहो जाए कि आप अगर देखा तो अपनी जो राजस्थान की संस्कृति है तो आप अलग अलग रंगा से सजोड़ी है, मतलब इनमें कई तरह का रंग शामिल है। अब आप वेशभूषा की बात करा तो वेशभूषा आपने राजस्थान में अत्ता विविध रंग लियोड़ा है और अवसर विशेष का अलग कपड़ा और अलग त्योहार का अलग कपड़ा, वहाँ को रंग अलग। अब तो देखो अ, अ, मतलब सावन में ले रही हो, फागण में फागणी हो, शादी ब्याह में देखे तो चुनड़ी उनको अलग रंग, और जच्चा बच्चा की टाइम देखे तो पीलो पोमचो, तो ए अतरा रंग, मतलब एक ही चीज में अतरा रंग वेशभूषा में।
बिल्कुल,
आ अगर आप पुरुषा में देखा, आदमियों में देखा तो आदमियों में पगड़ी देखो थे सापो दिन आपा खावा नहीं, अपना दुनिया का भी अंतर है।
अपने दुनिया का देख लियो अंतर है।
इनमें अंतर देखो आप, बहुत जबरदस्त बात है। राजस्थान में आपने अवसर विशेष की पगड़ियां को रंग भी अलग अलग मिलसी।
और क्षेत्र का हिसाब से भी पगड़िया को रंग अलग मिलसी और उम्र का हिसाब से पगड़िया को रंग अलग मिलसी और काम धंधा का हिसाब से पगड़िया को साफा को रंग अलग अलग मिलसी।
बिल्कुल।
अवसर विशेष पर अलग रंग को साफो बांधो जाए। तो ई वास्ते अतरा रंग आपने में मिलोड़ा है। और आई बात आपने खान पान में आप देखा, हर त्योहार पे अलग पकवान बने, अलग मिठाई बने, अलग तरह का अपना जो ठेका राजस्थान का मूल खान पान छे वो को अलग स्वाद है, वो को अलग रंग छे। और अया अगर आप निर्माण में देखा, वास्तुकला में देखा, आपा आपा ठेका किला महल मंदिर जो अठेका कुआ बावड़ी पूरा विश्व में प्रसिद्ध है। आपने तो मालूम है राजस्थान की संस्कृति का नाम से पूरा विश्व से पर्यटक दौड़ेड़ा जो देखवा आवे वह ये रंग नहीं तो देखवा आवे। ये वास्ते तो आपने अठे की आप मतलब बिल्कुल रंग से सजोड़ी ये वास्ते आप इन्हें रंग रंगीलो राजस्थान के हो।
जी हाँ, बहुत बढ़िया बात बताई। ये वेशभूषा है, अपना संस्कार है, रीति नीति है, सबके मायने न्यारा न्यारा रंग बिखरेड़ा है। ई वजह से ही पर्यटक आपने अठे आ रिया है और इसलिए अपनो रंग रंगीलो राजस्थान है। तो एक रंग आपा बनायो राख सगला अपनो दायित्व है कि वो रंग बनियो रहे।
और गजेंद्र जी एक बात मैं और बताऊं आपने रंगा का मामला में कि आपने अठे ये गीत है, अलग अलग अवसर का मौका का अलग अलग गीत है, त्योहार का अलग है, अपना रीति रिवाजा का अलग है।
जी हम्म
और वे भी सारा राजस्थान में एक जगह कौन है, क्षेत्र का हिसाब से भी अलग अलग, अंचल का हिसाब से भी अलग अलग, वहाँ का सबका अलग रंग है। तो
कोई छोटो मोटो गीत आपने भी आओ तो सुनाओ ना थोड़ा सो।
नहीं गीत तो खैर आप आप कहो तो मैं सुना दूं।
एक मुखड़ो ही सुना दियो गीत को।
अब गीत तो यहाँ हालरिया पर ले लो, बच्चा पर ले लो।
हम्म
सो जा सो जा रे हालरिया गीगा हाबू आवे छे,
आहा
वाह वाह।
सो जा सो जा रे हालरिया गीगा हाबू आवे छे। अब मैं जड़ तक मानू छूं, अब ए जो हालरिया का बच्चा का ए, ए जो अपना पालना झुलावा का इयान का गीत छे, ए इयान की रंग रंगीली संस्कृति या गीत और जगह मैं तो खट्टे सुनिया हुआ है।
वाह। और तो नहीं सुनिया जी किसी, मैं तो वो हाबू भी अपने राजस्थान के मैं सुनिया, आज दिन तक इन देखे को नहीं डरता रही हाबू सु।
हाँ।
रघुवीर जी आपसे जानकारी चाहते हैं, देखो ए, विकास को मूल चीज अपने राजस्थान में पूरा भारत की अर्थव्यवस्था है वह कृषि पर आधारित है।
हम्म, कृषि पर
और कृषि को आप देखा एक जी टाइम का अपनो देश की स्थापना, अपने राजस्थान की स्थापना हुई, आजादी के टाइम एक चढ़स चालिया करता, बारे बोलिया करता, और आज सिंचाई की प्रकार से बदली, तो कृषि में कहीं परिवर्तन आया आज दिन आप बताओ आप।
हम्म, बिल्कुल, जैसे भारत की भी और राजस्थान की जो मूल अर्थव्यवस्था है कृषि पर, अपने राजस्थान में कृषि के साथ साथ में पशुपालन भी।
बिल्कुल।
भाई जैसे पश्चिमी राजस्थान है तो इसमें अपन देखते हैं कृषि, कृषि के साथ साथ में पशुपालन। आज़ादी के बाद में पंचवर्षीय योजनाएं हैं, योजना काल के तहत अपन देखें सिंचाई जो साधन है यानी उनका विस्तार हुआ, जैसे इंदिरा गांधी नहर परियोजना जो राजस्थान नहर के नाम से, और कई सारी जो नहर परियोजनाएं हैं, इनसे कृषि क्षेत्र है यानी सिंचाई का क्या हुआ, विस्तार हुआ। आज देखा जाए हमारे राजस्थान में तो लगभग हर एक जो क्षेत्र है उसमें सिंचाई हो रही है। जैसे पुराने समय के अंतर्गत क्या होता था कि विशेष रूप से बरसात पर अपन निर्भर थे, अब अपन ने कृषि की भी वो पद्धतियां अपना ली है, शुष्क कृषि आ गई। जैसे कम पानी के अंतर्गत बिना पानी के भी अपन क्या है यानी जो कृषि तैयार कर रहे हैं, चाहे जैसे होबा है, जोजोबा है, जेट्रोपा है, यानी जहाँ पर बिना क-, यानी जो बरसात के भी यानी अच्छी उपज अपन क्या है तैयार कर रहे हैं और किसान की क्या है इससे आमदनी भी बढ़ रही है। दूसरा आप देख रहे हैं कि जैसे पहले रहट है, ठेकुली है, चड़स है, इनके द्वारा क्या होती थी, सिंचाई होती थी। अब अपन शुष्क पद्धति के द्वारा बूंद बूंद ड्रिप सिस्टम है, उसका भी फव्वारा पद्धति है, इसको भी अपन ले आए। नलकूप वगैरह है, उनसे भी हमारे क्या हो रही है सिंचाई, कुएं से भी क्या हो रही है सिंचाई। पहले क्या यांत्रिक शक्ति भी नहीं, पशु शक्ति के माध्यम से क्या है हुआ करता था, तो इसे एक सीमित दायरे में ही अपन क्या है कि कृषि कर पाते थे। अब भी क्या हुआ कि जैसे ही यांत्रिक शक्ति आ गई, नहरी सिंचाई का बढ़ावा, चाहे वो नर्मदा नहर परियोजना अपन देख सकते हैं, इंदिरा गांधी है यानी ये परियोजना अपन देख सकते हैं, चंबल घाटी परियोजना ही देख लीजिए, पूरा ऑल ओवर राजस्थान में मतलब लगभग, हालांकि जितना क्षेत्र है कृषि का एरिया उसके अकॉर्डिंग तो आज भी नहीं, लेकिन काफी अपन क्या अग्रसर हुए हैं कृषि के।
और धीरे धीरे आगे की सरकार और भी तो करी।
हाँ, नहीं, सरकारें लगातार कर रही, नवाचार कर रही है कृषि के अंतर्गत देख लो, यानी हर तरीके से आगे से आगे बढ़ रहे हैं।
हाँ, और आगे से आगे देखो समय के साथ कदम ताल करस्या तो निश्चित रूप से आप समृद्ध जी हाँ भी और ज्यादा समृद्ध बनस्या। प्रहलाद राय जी, आपने राजस्थान में क्या करे कि सूर ने देखे टीपणो, वो पंचांग कौन देखे युद्ध लड़वा जाए तो सून शास्त्र भी कौन देखे कि सामू वो मिल गो कहीं <clears throat> कि सूर न देखे टीपणो, सुकण न देखे शूर, और मरणानु मंगल गिणे समर चढ़े मुख नूर।
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हाँ बिल्कुल
युद्ध को नाम सुनता ही कहीं घूघरा सा बन जाए कि यार चलो लड़स्या, देश के लिए कुर्बान होस्या, तो मरणानु मंगल गिणे। राजस्थान में इयान को कहीं चीज है कि आदमी मरबाने भी मंगल गिन रहे है।
बिल्कुल बिल्कुल। देखो आ, आप आज जो बात बताई ना आप, मैं आपने बताऊं कविया जी, पूरा विश्व में जो है केवल राजस्थान एक अयान की जगह है। कर्नल टाड भी राजस्थान का इतिहास में लिखी कि आपने जो मातृभूमि के लिए, धर्म की रक्षा के लिए, गौ रक्षा के लिए, आपका वचन कमजोर की रक्षा के लिए जो बलिदान होगा को जो इतिहास राजस्थान में है वो मैं कुछ पूरा विश्व में कठे ही कौन है। और मैं कहीं को पूरा इतिहासकार लिखड़ा बात तो मैं कोई मेरा मन से थोड़ी कहूँ, आ तो सिद्ध है।
हम्म।
और आपने अठे अठे यान का यान का योद्धा हुआ, महान योद्धा हुआ प्राचीन काल के अंदर, जो आज लोक देवता का रूप में आपने राजस्थान में घर घर में गांव गांव में पूजे जाए। तो वहाँ को जो शौर्य छे, वहाँ को जो बलिदान छे, उस उनकी वजह से ही आज जो थे आप बोल रहे हो ना आप बात। और आपने तो आ चीज तो आपने अठे तो संस्कार में बचपन से सिखाई जाए।
अच्छा,
सूर्यमल मिश्रण जी को दो बहुत प्रसिद्ध है, इलाने देनी आपनी हालरियो हुलराय और मात सिखावे पालन है मरण
हम्म, हम्म,
मरण बड़ाई, वाह।
बढ़ाई वहाँ। तो आपने तो जो आ चीज बचपन में ही मतलब संस्कार में ही आ चीज आ जाए और आपने तो मिट्टी में ही आ चीज है, तो राजस्थान को नाम आता ही थे देखो एक अलग जोश और एक अलग उत्साह और मातृभूमि के लिए आप बलिदान देवा को। और वह जो अपना लोक देवता है जन राजस्थान में भूमि जी का नाम से पूजो जाए, जुझार जी का नाम से पूजो जाए, वहाँ का जो गीत है, वहाँ की जो गाथा है, त्याग की, बलिदान की, शौर्य की, तो उस अपना आप ही प्रेरणा ले रहे थे। तो राजस्थान में जो आप बता रहे हो आ चीज बिल्कुल बलिदान के लिए अग्रणी। आज भी देखो तो आप सेना के अंदर, आप देश की सेना में देखा तो राजस्थान को जो योगदान देख लियो आप, चाहे कशा भी युद्ध में देख लियो।
बिल्कुल। जने क्या भी करे, हार न जिसने हरगिज मानी वो कहलाया राजस्थानी, और इतना खून दिया धरती को जितना गिरा न आज तक पानी।
बिल्कुल बिल्कुल। एक कवि तो यहाँ तक लिखियो, मैं नाम को नहीं याद आ रही, कवि की पंक्तियां याद आ रही है कि कोई बच्चा ने कोई स्कूल के अंदर जो है ना बलिदान और शौर्य पर कोई निबंध लिखवा के लिए दियो, तो चार पंक्तियां का मान राजस्थान को बच्चों का ही लिख सके, वो एक कवि की पंक्तियां बहुत जोरदार कि आन लिखियो बान लिखियो, पन्ना को बलिदान लिखियो, चेतक की टापा लिख डारी, भामाशाह को दान लिखियो, मीरा को विषपान लिखियो और राणा को बलिदान लिखियो, और आखिर में सह काट्यो, आखिर में सह काट्यो और केवल राजस्थान लिखियो।
हम्म। हम्म। सह काट्यो। वाह, शौर्य को अगर कोई पर्यायवाची शब्द बताओ, केवल एक राजस्थान लिख देने, राजस्थान लिख दो।
एक शब्द में लिखो तो राजस्थान लिख दो,
बहुत बढ़िया बात बताई आप। आपने एक शंकरदान सामोर एक कवि हुआ, मैंने राजस्थान से बाहर क्या राज्य में कोई कह दियो कि आपके राजस्थान में तो बारिश ही नहीं होती, बादल ही गर्जना नहीं करते। हाँ। उन्होंने कहा, <clears throat> मैं बतायो कि बादल की औकात ही कोनी कि माँ के धरती पर गरजे, कि मैं तो खुद शेर की सी गर्जना कर बड़ा। और एक दुओ बतायो कि ई धरती पर गाजता रा बादल थोड़ो लज, ई धरती पर गाजता रा बादल थोड़ो लज, पानी ने कहीं पिए और रगत पीड़ी रज।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
क्योंकि सूरमा को इतिहास अनूठो है और अपन जहाँ बार कृषि की आप पशुपालन की बहुत अच्छी बात बताई।
हम्म, हम्म,
अपन देखा आप आजादी से पहले राजा महाराजाओं को जब राज भी कर तो राजतंत्र हो तो राजा महाराजा गोचर का नाम पर जमीन छोड़ता, देवी देवता का नाम पर ओरण छोड़ता, देवी देवता का नाम पर बीड़ छोड़ता।
हम्म, हम्म। ओरण छोड़ता, बिल्कुल। हम्म।
जी हाँ, फतेहपुर को बीड़ बहुत बड़ो फेमस है, तो ए जगह बीड़ छोड़ता इस वन पर्यावरण संरक्षण होतो।
हम्म, हम्म।
अब वर्तमान के मायने एक भी बहुत ज्यादा जरूरी है। बाहर देखा कोरोना का मायने ऑक्सीजन की कितनी कमी पड़ी, तो आ कमी तो जल्दी पूरी हो सके जब अपन पर्यावरण को संरक्षण करा।
हम्म।
तो इस दिशा में राजस्थान सरकार या केंद्र सरकार अपने राजस्थान में कहीं प्रयास करे है, बताओ आप थोड़ा।
देखो, शुरू से ही अपने राजा महाराजाओं के काल से ही, शुरुआत से ही अपन देखेंगे तो पर्यावरण मतलब अपना यह है कि मानव की उत्पत्ति पर्यावरण की गोद में हुई।
बिल्कुल।
पर्यावरण को ही सर्वे सर्वा माना गया है और इससे संबंधित अपन देखते हैं कई आंदोलन भी हुए हैं, पर यानी जो वन संरक्षण को लेकर के, चाहे वो खेजड़ली देख लो, चाहे रामाश्री अपन देख सकते हैं, कर्मा गोराबाई का है, यानी खेजड़ली अम-, अमृता देवी है वो। उसके बाद अंग्रेजों के शासनकाल में थोड़ा सा क्या है कि अपने पर्यावरण है, यानी इस पर उन्होंने कुल्हाड़ी चलाने का काम शुरू किया, तो फिर लोगों ने हमारे क्या है आंदोलन किया। अब जैसे आज़ादी के बाद में देखा जाए तो हमारे जैसे राजस्थान में सबसे पहले वन विभाग की स्थापना की, अरण्य भवन जिसका नाम रखा गया है, अरण्य भवन है। और इसके तहत यानी गांव-गांव है, शहर-शहर है, ढाणी-ढाणी है, यानी इसमें अनेक कार्यक्रम जैसे हरियालो राजस्थान, अभी कोविड के बाद अपन देख रहे हैं, कोविड में भी देखे औषधीय पादप हैं, यानी ये यानी जो गांव-गांव घर-घर ढाणी ढाणी के अंदर बंटवाए गए। तो इससे क्या है कि पर्यावरण बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है और पर्यावरण से संबंधित कई कानून है, जैसे वन्य जीव, जो वन्य जीवों के संरक्षण के लिए उन्नीस सौ बहत्तर का एक्ट बना हुआ है। इसके साथ में वन और वन्य दोनों ही कोई क्या है समवर्ती सूची में जो केंद्र और राज्य दोनों मिलकर के क्या है यानी इस पर कार्य करते हैं। राष्ट्रीय वन संरक्षण अधिनियम बना हुआ है। हर वर्ष अपन जैसे चार पाँच जून को अपन विश्व पर्यावरण दिवस है ये अपन मनाते हैं। कई जैसे अभ्यारण्य वगैरह है यानी उनकी स्थापनाएं की गई है। यहाँ तक कि वन्य जीवों के संरक्षण शुभंकर तैंतीस के तैंतीस जिलों के अपने क्या है यानी शुभंकर है। अभी जैसे हाँ वन्य प्राणी सारे के सारे, अभी जैसे उन्नीस जिले और बन रहे हैं तो उस उनमें और है, मतलब हर तरीके से आप देखोगे तो वन और वन्य जीवों के संरक्षण के लिए काफ़ी सरकार ने क्या किए हैं प्रयास किए।
और वे भी वन्य प्राणी है।
हर वर्ष कोई ना कोई थीम लेकर के क्या करती है यानी सरकार कार्य। पिछले वर्ष अपन देख रहे हैं वन रिपोर्ट अपन देख रहे हैं, पश्चिमी राजस्थान में लगातार उत्तरोत्तर वनों में क्या हो रही है, वृद्धि हो रही है। कुछ हद तक अपन देखें वर्षा के ग्राफ में भी क्या आ रहा है यानी परिवर्तन आ। तो वन बहुत ज़्यादा जरूरी है। जिस तरीके से अपन विकास कर रहे हैं तो विकास विनाश रहित करना है अपने को, विनाश रहित, हाँ, सतत सतत सस्टेनेबल डेवलपमेंट अगर अपने को करना है तो इसके लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका रहेगी पर्यावरण की।
सतत विकास।
और सरकार काफ़ी हद तक संवेदनशील है पर्यावरण, केंद्र सरकार भी है, राज्य सरकार भी है, दोनों हर वर्ष हजारों लाखों की संख्या के अंदर वृक्षारोपण हमारे किया जाता है। इसके लिए एक कई दो तीन उदाहरण आपको बताऊं, युवा जनरेशन है वो भी इसमें है, सारे लोगों का, बड़े बुजुर्ग वगैरह सबका है। जैसे पीपलांतरी गांव है जिसका उदाहरण आपको सुना रहा हूँ कि वहाँ पर जैसे एक बेटी पैदा होती है तो एक सौ ग्यारह पौधे लगाए जाते हैं एक, और उसी से जो आय वगैरह होती है तो उस बेटी का अकाउंट वगैरह भी होता है, जिससे जो भी इनकम वगैरह होगी तो अठारह साल तक उसमें क्या है होगी, अठारह साल के बाद उच्च शिक्षा के लिए शादी वगैरह है उसमें जो खर्च आता है उसमें। ऐसे ही लगभग ढाई लाख पौधे बेबी प्लांट के नाम से है, अभिलाषा रणवा सीकर से रहने वाले हैं, तो वो भी काफ़ी पर्यावरण में कार्य कर रहे हैं। किसानी के अंतर्गत हमारे क्या है कि राजस्थान के बहुत सारे प्रगतिशील किसान हैं जो मतलब ऐसी जैविक खेती जो पर्यावरण के क्या है अनुकूल है, इस तरह के क्या है कि यानी कार्य किए। जैसे सुंडाराम जी हैं प्रगतिशील किसान के रूप में, तो मतलब कम पानी में भी यानी पर्यावरण का क्या किया जा सके, संरक्षण किया जा सके।
कहने का मतलब आ है जी सरकार को ही कोई नहीं, वो व्यक्तिगत भी प्रयास होना चाहिए।
व्यक्ति
आप तीन उदाहरण बताया, पिपलांतरी को है, अभिलाषा रणवा है, सुंडाराम जी एक लीटर पानी का मैंने एक पौधो विकसित करो, तो आप व्यक्तिगत स्तर पर भी आप प्रयास करा पर्यावरण और संरक्षण की बात।
हम्म, एक
देखो गजेंद्र जी, मैं आ, आ, रघुवीर जी की बात ने आगे बताऊं, ये जो कह रहे हैं ना, अब अब बहुत परिवर्तन देखने में मिल रहे हो।
जी। हम्म।
वास्तव में युवा पीढ़ी में आवार इस टाइम पर पर्यावरण के प्रति बहुत जागृति आई।
हम्म।
एक बार पिपलांत्री को उदाहरण दिया तो अयान का उदाहरण हमारे पास में जाओ था, हमारे गांव जाओ था, बठे भी है ना, बार जब एक दो सौ युवक है तो वह जन्मदिन पर एक
हम्म।
हाँ संकल्प।
सौ एक पेड़ लगावा को संकल्प लियो और पेड़ लगाया और पेड़ लाग रहा है और वहां को संरक्षण कर रहा है, पालन कर रहा है वे लोग, है ना।
हम्म। वाह।
तो आ, आ, आज जो है अब बात है युवा में प्रयास तगड़ा और युवा में इनका प्रति बहुत आकर्षण और जागृति है।
तो व्यक्तिगत स्तर पर भी प्रयास बहुत बढ़िया
ये बात की बहुत खुशी है मन।
हाँ।
इको मूल कारण है शिक्षा।
शिक्षा है,
शिक्षा आई तो लोगों ने
शिक्षा और जो जो
शिक्षा है।
पढ़िया जना देखे यार आप
जन जागरण है, जो दूरदर्शन का माध्यम से भी आप सरकार भी करे और कई स्वयंसेवी संगठन भी करे, तो इस युवा में वास्तव में जागृति आई और
मत हाँ।
हम्म।
इको प्रभाव प्रत्यक्ष में देख पाने कई गांव मिल रहे हो। मैं ये दो गांवों की बात करूँ जाओ
हाँ हाँ हर
नहीं, ऐसे
ताकि पिपला
गांव में।
बहुत ये बड़े जैसे नहीं, उनसे आप मुलाकात भी करोगे तो पेड़ लगाने के बाद में, इसमें पौधा लगाने के बाद वो कहते हैं सुकून महसूस होता है, एक
और भी आ रहा सारे
बिल्कुल।
अलग ही तरह की खुशी होती है। जैसे जन्मदिन वाले सरवर ने बहुत अच्छी बात, अपन भी यानी जो दर्शकों से ये कह रहा हूँ कि जन्मदिन पे विशेष रूप से आप पौधे जरूर लगाइए, और लगाइए नहीं, उनका
संरक्षण भी करो।
पालन भी करें।
संरक्षण भी करना है। वो हाँ पर्या, और जिस घर के आसपास पेड़ पौधे आता है उसमें खुशहाली सबसे ज्यादा होती है, खुशी रहती है, टेम्परेचर नहीं आई रहता उनका कभी।
और वह परिवार का सदस्य की राखो बाको करो। बिल्कुल सही बात है। अब ये अब भी जी बताया है अमृता बाई बिश्नोई को एक उदाहरण दियो कि पर्यावरण संरक्षण के लिए वे पेड़ों के लिए पटकार आपको बलिदान दियो तीन सौ तिरसठ।
हाँ बलिदान
तो यहाँ का जत्ता भी महापुरुष या महान महिलाओं की भी अपने राजस्थान में बान आप आज लोक देवी के रूप में पूज रही हैं।
बिल्कुल।
ये गौ संरक्षण के मायने करणी माता काम करियो तो आज लोक देवी है।
बिल्कुल पूजा।
गोगा जी, तेजा जी, पाबू जी गाय की रक्षा के लिए युद्ध लड़िया, वे भी दीन दलित दुखिया का गाय को बचावो करियो तो बना पास देवता का रूप में। तो लोक देवी और लोक देवता में है आपको कई महत्व है और आज भी अपन अतरो जो माना हाँ का मेला में जा रहे हैं, एक बार हम आप आपका बताओ।
देखो लोक देवता कहीं है कि पहली का जो पुराना टाइम के मायने समय में जो भी चाहे वे लोक देवते या लोक देवते देवियां हैं, वह अपने मातृभूमि की रक्षा के लिए, गौ रक्षा के लिए, धर्म की रक्षा के लिए, दीन दुखी गरीब दलित की रक्षा के लिए ए लोग बलिदान दियो, काम करियो, तो वाने आज भी जन लोक देवता देव देवी का रूप में आप पूजा पूजे है, गीता में गाए जाए छे गांव गांव में इतना, तो वो है कि वहाँ को जो काम है समाज के लिए, संस्कृति के लिए, उन्हें एक आपा एक सम्मान देवा के लिए उन्हें परंपरा पूजवा की चलाई है और में आस्था है, है ना, तो उनसे प्रेरणा भी मिले, नई पीढ़ी ने भी प्रेरणा मिले। अब आप करना, करणी माता की बात करा तो आप जब कोई आदमी करणी माता के जाएगो या करणी माता को गीत सुनेगो तो पतो लाग सी ना वहाँ का काम को, तो वो ना भी प्रेरणा मिले कि करणी माता गाया के लिए, औरन के लिए तो काम करी और करी, दीन दुखी के लिए करी, तो आपा भी कुछ सीखा उसे कुछ करा, तो ये वास्ते वो वहाँ का पूजा को और उनका वहाँ का गीत गाँव को आज भी मतलब आपने जन
मतलब वे भी संस्कारों को संरक्षण कर रही है, वे जगह काम करे आपा भी करा इसलिए आगे भी चले।
हाँ, और वह परंपरा आगे भी चले, और नई पीढ़ी ने भी वो ज्ञान रही वास्ते आपा गीता में भी गावा, वहाँ का मेला भी भरावा,
हम्म
हम्म,
है ना, वहाँ का त्योहार भी मनावा, वहाँ की जयंतियाँ वगैरह वगैरह आवे, वहाँ का जो मनावा ही आप भोग प्रसादी लगावा, पूजन करा, तो उनसे कहीं नई पीढ़ी में वो आगे से आगे वो, वो ज्ञान भी रहे, वो जरूरी है, संस्कृति लुप्त न हुए।
हम्म। ऐसा सर खान पान की बात बताई, अपना राजस्थान को खान पान भी बड़ो अनूठो है।
हम्म
अब आपने एक परंपरागत खान पान देखो रघुवीर जी, और एक आज को जो है, आज दोनों खान पान में उसको अंतर आयो है, इसको सेहत भी लोगों की बिगड़ रही है, पीसू भी ज्यादा लाग रही है, फिर भी ब्याह में जावा तो बाकी न्यारी स्टॉल लागी रही है, पर आप कहीं करना चाहो?
हम्म हम्म देखो, पहले का जो खाना था ना, देसी एकदम शुद्ध जैविक कह सकते हैं उसको, एकदम दाल बाटी चूरमा है, बाजरे का सोगरा रोटी है, जो खिपोली की सब्जी, सांगरी, ये सारी। तो अब उनसे जैसे फास्ट फूड जिसको अपन कहें, चाट है, यानी उसकी तरफ रुझान, हालांकि सरकार इसमें प्रयास कर रही, सेंट्रल गवर्नमेंट है, स्टेट गवर्नमेंट, मोटे अनाज पे विशेष रूप से बस, हाँ वही मोटे अनाज वो खाएंगे तो स्वस्थ रहे।
अब की बार को तो साल ही घोषित कर
बीमारी का मूल कारण यही है, वो, वो चाट खाते रहते हैं, खुद समोसे की तरफ ही निकल जाते हैं, वही तो बात है ना। खुद की स्थिति ऐसी हो रही है, समोसे बन रहे हैं आप, मतलब इतनी कम उम्र में उनकी उम्र भी ज़्यादा लग रही है और हर दिन बीमार रह रहे हैं। और सबसे बड़ी चीज़ है उनका मतलब जो देसी खाना है कि उससे वो क्या है दूर जा रहे हैं। अगर वो दूर जाएंगे उतने क्या होंगे बीमार। इसलिए सरकार ने भी सोचा कि हमारी युवा जनरेशन जो स्वस्थ रहेगी तो ही हम क्या हो पाएंगे प्रोग्रेस। तो मोटे अनाज का वर्ष है यानी ये घोषित किया अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर। तो युवाओं से और जो नई जनरेशन है उससे मैं यही कहूँगा कि देसी अपनाओ, देसी खाओ, स्वस्थ रहो और उससे आप क्या मजबूत भी रहेंगे, कार्य क्षमता है यानी वो भी क्या है ज़्यादा बढ़ेगी।
बिल्कुल
चाट वगैरह है, फास्ट फूड है, यानी इसको कम से कम आप उपयोग करें, यहाँ तक कि न करें तो बहुत अच्छी है।
हाँ।
हाँ, मोटे अनाज है यानी उस पर आप विशेष रूप से ध्यान।
तो आप जो परंपरागत खान पान है वो भी अपने आप में एक बहुत अपना शरीर में जत्तो पोषण चाहिए बत्तो पोषण माम जिया खीपोली बताइए, सांगरी बताइए, केरिया है अपना, ये चीजों को आप सेवन कर अपना पंचकूटा देख लो।
पंचकूटा पुराने अब जैसे अब युवा जनरेशन है उसमें और पुराना जो आज साठ वर्ष का आदमी है, सत्तर वर्ष का, वो आज भी कार्य करने में सक्षम है और कितना वजन उठा लेता है, अब यानी पैदल चल लेता है, कई दूर तक वो ज़्यादा, मतलब उसका सांस नहीं फूलना वगैरह। लेकिन नई जनरेशन को देखिए ये किसकी वजह से हुआ है, समोसा बन गया, वही तो बात, कोफ्ता बन गया, वही बात है ना।
समोसा बन गया ना आपके।
हाँ ये हाल है।
देखो अब मैं इनमें निवेदन करूं कि आपने तो जो आप मोटा अनाज की जो बात हो रही है अपने राजस्थान को जो परंपरागत, अब आप बात करी रंग रंगीली संस्कृति की, तो मोटा अनाज को तो खान पान को आपने परंपरा से ही छो आपने तो बिल्कुल मोटो नहीं, राजस्थान में तो छो ही विशेषकर, और अठेगा मतलब मेहनती लोग और वो उनसे जो ताकत और ऊर्जा मोटा अनाज से मिले और स्वस्थ रहे उनको तो आपने बड़ा बुजुर्ग पहले से बना गया।
मोटो खाओ और मोटो पेरो।
और आपने तो कई तो गीत ही कमाल बने है। मैं बचपन में कई बार सुनतो ये गीत सुनतो, बजरिया थारो खींचड़ो लागे घणो सुवाद, अरे
हम्म
अरे लागे
लागे घणो सुवाद, लागे घणो सुवाद बाजरिया थारो।
लागे घणो स्वाद या थारो खींचड़ो।
और और कई गीता में देखो क, कर्मा देखो रघुवीर जी, कर्मा बाई को तो भगवान के भोगी कि थाली भर कर लाई खींचड़ो ऊपर घी की बाट की, जीमो मारा श्याम धणी जीमावे बेटी जाट।
हाँ एक कर्मा हाँ हम्म की बाट की मारा श्याम धणी वावे बेटी जाट की।
अच्छा बीका मायने कठे
तो भगवान तक को भोग है ना जो वो खींचड़ा को मतलब कत्तो महत्व छे भी मोटा अनाज को और कत्ती गुणवत्ता छे।
हाँ हाँ मोटा अनाज।
हाँ।
आ तो आपने तो मतलब संस्कृति में भी झलक रही है मतलब, और अब सरकार करी है तो सोच समझ करी है।
हाँ अपने जैसे होली है, दीपावली है, त्योहार पे खींचड़ा तो बनता ही है, लेकिन उससे जो युवा जनरेशन है उससे मेरे यानी यही कह रहा हूँ कि उसको आप खाना भी मतलब वो उन,
अन्नकूट को
अरे
चाट की तरफ जाएंगे ज्यादातर।
हम्म
ज्वार को मक्का को भी आपने अंडे मोटा मक्का मक्का भी खाया करता गोजरो।
हाँ
कि आज जिमाओ तने खींचड़ो और काल राबड़ी घाट की
हाँ हाँ
बिल्कुल बिल्कुल हाँ।
हैं, ऐ चीजें ही आपने तो, तो अब अ,
ए है आ है राजस्थान की रंगीली संस्कृति जो शुरू में आप बात करिए ना
हाँ
हाँ ए, वो खदबद सीजे खींचड़ो जी फदबद सीजे मोटर तातो तातो खाबा लाग्यो बड़गा मारा होट।
वह आ है। हाँ। बाल का मारा वो।
तो प्रहलाद जी एक आज की जी आप युवा पीढ़ी है रघुवीर जी जी बताई, ए, अब गण गणगौर पूजन हुई हो थोड़ा दिन पहले, तो आज की नई जने लड़कियां गणगौर ही नहीं पूज रही, तीजा का गीत नहीं जान रही है।
हम्म
देखो आप
तो आज नई पीढ़ी चाहे लड़की हो चाहे लड़का हो वहां को मोह भंग होतो जा रही है संस्कृति पर आप कहीं कहना चाहो?
नहीं मोह भंग को ने वो आपा ने दूर कर दिया आपा खुद ही, मतलब ई के लिए आपा खुद जिम्मेदार छा।
हाँ।
क्या
आपा ये जिम्मेदार छा कि आपा जीवन की आपाधापी में आधुनिक प्रतिस्पर्धा में हम इतना घुस गया, इतना आपा ये होगा कि आपा वो नई पीढ़ी को बचपन ही छीन लियो। अब नए बच्चा ना आपा दोस्त तो देवा लेकिन बाने गीता को पतो ही कोने, गणगौर का गीत गाए कहीं बाने पतो ही कोने गीत कहीं है गणगौर का, क्योंकि आपा बाने गीत गाबा जाबा की बजाय आपा को कोचिंग जा, पढ़ाई कर, बाहर मत जा, तो वो सीख सीखेला कठे से।
हम्म पढ़ाई कर।
और आपा खुद भी है ना जो आज जो अब नया नया देखो थे जानो कई साधन मनोरंजन का कई चैनल और कई प्रोग्राम है आवे तो आपा खुद ही वहां में लगे रहा, तो बच्चा कठे से सीख सी संस्कृति आगे कहीं बचसी, आपा तो खुद ही माने मुँह से दूर कर रहा।
हम्म
पहले होली गणगौर का गीता की बात करिए आप, होली का गीत एक महीना गाया जाता, डांडा रूप तो ना
चालनी
हम्म
जैसे ले होली के दिन तक बच्चियां गीत गाती और वे बच्चियां बढ़िया से बड़ी दादी से, माँ से, बुआ जी से, बड़ी बहन से, यहाँ से सीख लेती वे गीत और वे गाती रहो, परंपरा आगे चलती रहती। अब थे सोचो दो दो तीन तीन घंटा आपा आपा ही कौन भेजा बच्चा ने गीत गावा के लिए, तो आपा खुद ही जिम्मेदार है कि आपा बचावांगा जब बचेगी राजस्थान की संस्कृति।
हम्म पढ़ाई हम्म हम्म
क्या एक गीत के मायने पीड़ा झलकी भी है। होली को जी बताया ना एक एक महीना चाल दो डंडा, तो एक गीत में खुद लड़की कह रही है कि वो चांद चढ़ियो गिगनार भाई सा अब तो घरा पधार मऊसा थाका मारेला जी मारेला, और बाबोसा देला गाल बीरो सा थाका बरजेला जी बरजेला, कि मत दो मारी बाई ने गाल बाई तुम्हारी चिड़कुली जी चिड़कुली, बा आज उड़े पर बात तड़के तो उड़ जासी जी उड़ जासी।
मारेला बरजेला।
तो अब रघुवीर जी आपसे जानकारी चाहूँ, अपना राजस्थान ने खनिजों को अजायब घर किया करे, तो आपने राजस्थान का विकास में खनिजों की कई भूमिका रही?
हम्म खनिजों में राजस्थान जैसे इस, यहाँ पर धात्विक, अधात्विक और ऊर्जा तीनों ही खनिजों की दृष्टि से संपन्न। यहाँ तक कि अपनी अरावली है, धारवाड़ क्रम की इसमें चट्टानें धात्विक खनिजों की दृष्टि से। अपन देखिए तांबा हमारे यहाँ प्राप्त होता है, तांबे का खनन भी कर रहे हैं।
बिल्कुल।
इसके लिए हमारे क्या है कि हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड लोग रोजगार भी मिला। इसी प्रकार से उदयपुर की तरफ अपन चले आते हैं, राजसमंद है, भीलवाड़ा है, सीसा जस्ता हम अग्रणी है उसमें भी, सीसा जस्ता में अग्रणी है, युवाओं को रोजगार भी मिला है, खनन भी हुआ है।
बिल्कुल।
उसके लिए अपने जिंक लिमिटेड है, चंदेरिया में भी है, देबारी भी है। रॉक फास्फेट में हम अग्रणी है, फर्स्ट नंबर। जिप्सम में अपन अग्रणी है, जो कृषि के लिए महत्वपूर्ण है, चाहे वो क्षारीय मृदा के उपचार के लिए है, लवणीय मृदा के उपचार के लिए अपन देखते हैं, उसमें जो मुख्य रूप से उर्वरक बनते हैं तो रॉक फास्फेट में अपन नंबर वन पे है। जिप्सम में पूरे देश में अपन क्या है, नंबर वन पे है। यानी जो ये अपन देख रहे हैं, इसके अलावा कोयला में संपन्न है, मतलब लिग्नाइट कोयला है, ठीक है, खनिज तेल रिफाइनरी देखिए आप, कितने युवाओं को रोजगार मिलेगा इससे। तो यहाँ खनिज अधात्विक खनिजों में तो लगभग में हम फर्स्ट पोजीशन पे हैं। लोहा भी हमारे हैं, ठीक ठाक स्थिति में है। पूर्वी जो भाग है ये उसमें भी अपन देख रहे हैं कि खनिज कम है लेकिन ठीक है। अभी सबसे बड़ी बात है कि राजस्थान में यानी जो पेट्रोलियम के भंडार है वो भी इसके चार बेसिन बनाए गए हैं, लगभग डेढ़ लाख वर्ग किलोमीटर एरिया है उसमें यानी पेट्रोलियम के भंडार।
चलो रघुवीर जी बहुत बढ़िया जानकारी दे रहे हो आप, लेकिन एक समय की भी मर्यादा में है। और भाई बना आशा करें आज को चौपाल कार्यक्रम आपने दाया यो सी। और प्रहलाद जी रघुवीर जी आप चौपाल स्टूडियो में पधारे इन वास्ते आपका घणो घणो आभार। और भाई बना फिर मिलसे एक नया विषय के साथ, जब तक आप सगळा इजाजत, राम राम सा।
बहुत बहुत राम राम। राम राम।
राम राम सारा।